Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्चे केले की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी, वो भी बिना लहसुन और प्याज के। अभी नवरात्रि का समय चल रहा है तो लोग लहसुन प्याज को अवॉइड कर रहे हैं, तो मैं आपके लिए बिना लहसुन प्याज के केले की बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, फटाफट बन जाता है ये और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं इस टेस्टी सब्जी की रेसिपी को। तो कच्चे Kele ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा दर्जन कच्चा केला लिया है, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है।
हम्म।
और अब केले के दोनों कॉर्नर्स को कट करके हटा देंगे और फिर इसे हम लोग चाकू की मदद से छील लेंगे, यानी कि इसके ऊपर वाले जो छिलके हैं उसको हटा लेंगे इस तरह से।
वो अथी
तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर वाले जितने भी ग्रीन पार्ट है उसको अच्छे से हटा के साफ़ कर लेंगे। तो सारे केलों को मैं पहले छील लेती हूँ इस तरह से। तो यहाँ पे सारे केलों को मैंने छील के ले लिया है और अब इसके गोल गोल पीसेस करेंगे। तो इस तरह से छोटे छोटे पीसेस मैं कर रही हूँ केले के। आप चाहे तो लंबे शेप वाले भी सब्जी बना सकते हैं केले को कट करके, लेकिन मैं गोल शेप दे रही हूँ अभी। तो ये देखिए यहाँ पे सारे केले को कट कर लिया है मैंने। तो अब चलते हैं सब्जी बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे पहले से कढ़ाई में तेल डाल दिया था मैंने, तेल गर्म हो गया है। तो उसमें हम लोग डाल देंगे केले के पीसेस को जो मैंने कट करके रखा था, और मीडियम फ्लेम पे बिना ढके इसे हम लोग फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और थोड़ा सा जो फ्राई हो जाएगा, थोड़ा देखिए क्रिस्पी होने लगेगा, तो इसमें हम लोग डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ इसमें, आधा चम्मच से भी थोड़ा कम ही, क्योंकि केले में नमक ज़्यादा नहीं जाता है। तो यहाँ पे नमक डाल के फिर वापस से दो तीन मिनट और हम लोग फ्राई कर लेंगे। ध्यान रहे इसे ढकना नहीं है, क्योंकि ढकने पे चिपकने लगेगा ये कढ़ाई में और चिपका चिपका सा हो जाएगा केला। तो इस तरह से हम लोग ओपनली ही चलाते हुए इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा केला जो है फ्राई हो गया है। तो इन्हें हम लोग निकाल लेते हैं प्लेट में। तो यहाँ पे केले को मैंने निकाल लिया फ्राई करके, और वापस से उसी कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल और डाल देंगे। और तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच साबुत जीरा। जीरे को थोड़े से चटकने देंगे। फिर इसमें डालेंगे दो pinch Hing, दो हरी मिर्च को भी इस तरह से लंबे शेप में बीच से काट के डाल देंगे। और जैसे ही सारी चीज़ें पक जाएंगी हम लोग डालेंगे इसमें टमाटर की प्यूरी। तो मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर की प्यूरी बना ली है, इसे इसमें डाल देंगे। टमाटर के साथ ही इसमें नमक डाल देंगे आधा छोटी चम्मच, ताकि टमाटर हमारे अच्छे से पक जाएं। और अब टमाटर को तीन चार मिनट तक हम लोग फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। और ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हमारे अच्छे से फ्राई हो गए, इनका कलर देखिए कितना अच्छा आ गया है, बिल्कुल तेल रिलीज हो रहा है। तो अब इसमें हम लोग डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, चूँकि हरी मिर्च भी मैंने पहले से डाला था, थोड़ा सा जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे अच्छा कलर के लिए, ये ऑप्शनल है। और उसके बाद सारे मसालों को दो से तीन मिनट तक ऐसे चलाते हुए हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तुरंत भुन जाते हैं सूखे मसाले। और ये देखिए मसाले हमारे भुन गए हैं अच्छे से, कलर बहुत अच्छा आ गया है, तेल रिलीज हो रहा है मसालों से। तो अब इसमें जो फ्राई करके मैंने केले के पीसेस को रखा था उसे डाल देंगे और फिर डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों में केलों को। और मसालों में दो तीन मिनट तक चलाते हुए केले को फ्राई कर लेंगे ताकि मसाले का फ्लेवर अच्छे से केले की फ्राई किए हुए केले में चला जाए। और लास्ट में इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच Garam masala powder और थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करेंगे पहले। और जितना आपको ग्रेवी रखना है उतना पानी डालिए। मैं बिना ग्रेवी वाला लटपट सब्जी बना रही हूँ वैसे ही, तो थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि पकते पकते पानी इसका का जो है ड्राई हो जाए। तो अभी इसे ढक देंगे और पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। पाँच मिनट बाद फ्रेंड्स ये देखिए केले हमारे अच्छे से पक गए हैं और ग्रेवी भी ये ड्राई हो गई है सब्जी। देखिए ये कट हो जा रहे केले अच्छे से। तो ये हमारे केले की टेस्टी सब्जी तैयार है। तो अब गैस को बंद कर देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे और मिक्स कर लेंगे। और ये हमारे केले की सूखी सब्जी तैयार है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी बनने वाली बिना लहसुन प्याज के नवरात्रि के लिए Kele ki sabji तैयार है। आप भी इसे जब लहसुन प्याज नहीं खा रहे हैं नवरात्रि में तो बना के ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। गर्मा गर्म सब्जी को चपाती, राइस किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। I hope मेरे ये कच्चे केले की टेस्टी सब्जी की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ढेर सारा लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।